दोस्तो आज के इस वीडियो में हम जिस मूबी के बारे में एक्स्प्लेइन करने वाले हैं उस मूबी का नाम है सिस्टर ओफ माइन जिसे 2017 में रिलीस किया गया था और इस मूबी में आप देखेंगे कि कैसे एक वैक्ति अपनी सिस्टर के साथ गहरायो में डूब जाता है और ऐसा वो क्यों करता है और इस मूबी में आगे क्या क्या होता है ये सारी चीज़े आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं लेकिन दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर आपको ये हमारे वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक देकर हमारे इस यूटूब चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें तो चली बिना किसी देरी के वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो मूवी शुरुआत होते ही हम देखते हैं एक लेम्रन स्वामी को जिसमें रात काफी ज़दा हो चुकी है और रात के समय में अकेले खाली बैठे इंसान उसका क्या ही मन करेगा ये तो आप बखुबी समझ सकते ही हैं तो दोस्तो यहाँ पर लेम्रन स्वामी अपने बढ़ते हार्मून के वज़़ा से काफी परिसानी में रहते हैं और अपने उच्छाल मार रहे हार्मून को रोकने के लिए ये अपने लैप्टॉप का इस्तमाल करते हैं और फिर वो अपने एक हाँ से लैप्टॉप को समालते हैं और दूसरे हाथ से अपने बंटी को और लैपटोप में ये सारे चीजों को देखकर ये इतने ज़्यादा लीन हो जाते हैं कि वो एक के करके सारे साइटों को ओपेन करना चालू कर देते हैं लेकिन इसके बीच उनके सामने एक ऐसा वीडियो आता है दोस्तो इस वीडियो में जो एक्ट्रेस थी वो कोई और नहीं बलकि इनके खुद की सिष्टर पुच्ची कली थी और लेम्नन स्वामें पहली बर पुच्ची कली को देखकर पूरी तरह से सौक हो जाते हैं लेकिन उसके कुछ सेकेंड के बाद ही मुन्नो ने उसे चुन लिया और दोस्तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इस वैक्टी के पास हवस की प्यास कितनी कूट-कूट के भरी पड़ी है और भाई तो अगले ही दिन निकल पड़ते हैं उसके सहर की और और वो पहली बार अपने टांगों के बीच का नहीं बलकि वो अपने दो कानों का इस्तमाल करते हैं और उसका इस्तमाल करके ये डिसाइट करते हैं कि वो अपने घर नहीं जाएंगे क्योंकि अगर घर गए तो उसे फैमली के साथ रहना पड़ेगा और फैमिले के साथ रहेंगे तो उसके मुन्नो की इक्षा को पूरा कौन करेगा और पुच्ची कली के होस्टल के पास ही वो रूम रेंट पर एक रूम ले लेते हैं और वो एक दिन जान बुश कर अचानक से मुलकात करते हैं और श्टाटिंग में पुच्ची कली तो उसे पहचानी नहीं पाती क्योंकि भाई तो यहाँ पर दाढ़ी वाडी बढ़ा करके कबीर सिंग के लुक में पूरी तरह से रहते हैं और फिलाल तो इनके पास आत्मा भी कबीर सिंग वाली ही है लेकिन कुछ देर के बाद सारी कन्फिजन दूर हो जाती है और पुच्ची कली उसे घर जाने के लिए कहती है लेकिन यहाँ पर लेम्रंस वामें पुच्ची कली से कहते हैं कि वो बिजनस परपस के लिए यहाँ पर आये हुए हैं और घर जाने के लिए टाइम नहीं है और ये बोल करके फिलाल वहाँ से वो चला जाता है लेकिन उसके अगले ही दिन पुच्ची कली के कहने से पहुँच जाता है वो अपने फैमिली के पास था क्योंकि दोस्तों जो लेम्रण सौमी है वो अपनी हरकतों की वज़ा से वो पर उन्होंने देखा कि उनके पास एक बोक्स आया है और ये बोक्स किसे और नहीं भेजा था बलकि अपने ही लेम्रण सौमी ने उसके पास भेजा था और पुच्ची कली जब उस बोक्स को ओपेन करती है तो उस बोक्स के अंदर बहुत ही छोटे-छोटे गच्छेया थी एक्चुली दोस्तों लेम्रण सौमी पुच्ची कली को उन छोटे-छोटे कपलों में दिखना चाहते थे और पुच्ची कली को ऐसा प्रतीत होता है कि वो बोक्स उनके बोईफ्रेंड ने भेजा होगा और इन सारी बातों को ज्यादा माइड नहीं करती खैर कि उसके अग पर उसका बोईफ्रेंड उसे अच्छे से ट्रेट नहीं करता तो उसे वहाँ पर कुछ खास मज़ा नहीं आ रहा था और यहाँ पर लेम्रण सौमी को पता है कि वो अपने बोईफ्रेंड के साथ पार्टी में गई है और लेम्रण सौमी कॉल करके बुला लेता है अपने प फुकता हो या फिर कहीं जगा का कंडा फुकता हो और यहां पर हम नोटीस करते हैं पाटीस के सोरगुल में आ करके नसे में टली होने की वज़ा से लेम्रण सौमी और पुच्ची कली एक दूसरे के पुच्ची लेने लगते हैं लेकिन इतने में ही पुच्ची कली पता नहीं के लिए के लिए चाहें लोगा यहाँ पर उस से मिलने के लिए आ यहाँ पर और जब पुछीकली wheat कर रही थी तो उसकी नजर झाती है पास पड़ी एक कैमेरे पर और जह簡ी आ है तो उसे एक वीडियासम दिखाई देता है और इसे वो देखकर काफी ज़्यादा सौक हो जाती है लेकिन इसके बारे में ज़्यादा कुछ बात नहीं करती और कुछी देर के बाद ही लेमलन स्वामी में बाहर आ जाता है और यह दोनों साथ में जाते हैं बाहर डिनर करने के लिए लेकिन आप सोच रहे होंगे कि ये लोग तो घर पर भी जा सकते थे पर मैं आपको ये भी बता दू कि कि बनाने के नाम पर लेमलन स्वामी को स्रिफ घोड़ी बनाने आता है और इसलिए पुच्ची कली को बाहर ले गए खाना खिलाने के लिए और यहाँ पर उनकी बाते ये स्टार्ट होती है करियर समय इंटरनाट की घरों में तहलका मचा रही है और यहीं पर बातों ही बातों में अपनी पुच्ची कली पुछ लेती हैं लेमलन स्वामी से कि तुम्हारे ही कैमरे पर मैंनी तुम्हारी वीडियो एसम देखी थी और इसी बीच लेमलन स्वामी उसे किलिर करता है हाँ वो लोगों ने उसे डिलेट कर दिया था खैर कि इसके बाद वो सीधा घर जाता है और पुच्ची कली को सारे बाते बता देता है और सारी रिकॉर्डिंग पुच्ची कली को दिखा देता है जो उसने इस पाई कैमरे से रिकॉर्ड किया था और यह देखकर पुच्ची कली को बहुत ज़्यदा गुस्सा आता है और पुच्ची कली लेमलन स्वामी से कहती है कि ये क्या बेहुदा मजाक है और इस पर लेमलन स्वामी कहता है कि मुझे तुम्हे दिखना पसंद है तो पुच्ची कली ने कहा कि ठीक है मुझे देखना पसंद है तो क्या तुम मुझे फव चीज़े कुछ भी नहीं चाहती थी और वो वहाँ से चली जाती है दोस्तों उसके घर जाने के बाद हम देखते हैं कि पुच्ची के लिए अल्रेडी बहुत इगिली हो चुकी है मतलब कि उसने हामी भर दी है लेमलन सौमी की इंटरी के लिए और यहां पर रात में वो अपनी बॉइफ्रेंड को कॉल करती है पेलम पाली कारिकरम को बढ़ावा देने के लिए क्योंकि पुच्ची केली को ये बत पता है कि उसके कमरे में एक स्पाई कैमरा लगा हुआ है और वो जान बूच कर लेमलन सौमी को दिखाने के लिए अपने बॉइफ्रेंड के साथ पेलम कालम के कारिकरम करती है फिलाल तो भाया जी अपने रूम पर रगलम कारिकरम करके काम चला लेते हैं लेकिन दोस्तों उसके अगले ही दिन हम देखते हैं कि जब वो लोग एक पिकनिक में गए थे तो लेमलन सौमी उसे फालो करते करते उस पिकनिक पर पहुँच जाते हैं और फिर वो दुनों जंगल में मंगल का कारिकरम करते हैं और लेमलन सौमी के इस कारिकरम को उसके बॉइफ्रेंड ने भी साब साब जाड़ियों में छुप करके दिखा था जिस वज़े से वो फौरण वहाँ से चला जाता है और घर जाके अपने सासो मा को सारी बाते बता देता है खैर कि यहाँ पर जो इनका जंगल में मंगल का कारिकरम था वो इतना ज़्यादा लंबा होता है कि पूरी रात बिख जाती है और रात में जब ये लोग पानी-पानी हो गएं तो पुच्ची कली घर वापस आती है और यहाँ पर उसकी मम्मी को सारी बाते पता होती है और जैसे ही वो घर के अंदर आती है उसके ममी पुच्ची कली के चोटी घीच घीच कर नाली में घसिट घसिट कर मारती है क्योंकि उसके वाइफरेंट ने सारा कुछ पहले ही बता दिया था और यहाँ पर दुसरी तरब जो उसका वाइफरेंट था वो गुस्से में आकर लेमलन स्वामी के गोटे काट देता है और उसके बाद से ही पुच्ची कली को घर से बाहर निकलना मना हो जाता है और तो और उसके फोन को भी छीन लिया जाता है यहाँ पर लेमलन स्वामी उससे कांटेक्ट करने के काफी कोसिस करता है लेकिन उसका कॉल वो रिसी भी नहीं कर पाती और लेमनन स्वामी को कॉल उसके मौम उठाती है और उसे दूर रहने के सला देती है दूसरे तरफ हम पुच्ची कली को साफ साफ देख पा रहे हैं जिसे अब सच मुझ टूरू लब हो गया है और वो अब लेमनन स्वामी को काफी मिस करती है और इसी के बिच जब वो एक बार अपनी मौम के साथ कहीं घूमने के लिए जा रही थी तो उसे बिच पुच्ची कली कार से बाहर निकल करके चली जाती है अपने बाबू के पास और यहाँ पर हम देखते हैं कि उसका बाबू उसके ही फ्रेंड से पूछ रहा है क्या और दाबू और यह साथी चीज़े को देखकर पुच्ची कली का दिल तूट तूट जाता है जैसे किसी के पापा अपने बेटे को सिगरेट पीते देखकर उसके टांग तोड़ते हैं और यहाँ पर फाइनली पुच्ची कली को यह रियालाईस हो जाता है कि मेरा बाबू मेरे दिल की धरकने सुनता है लेकिन असल में वो धरकने नहीं सुना करता था वो तो बस अपने निचोडन कार्विकरम ने लगा रहता था जिसके बाब पुच्ची कली बहुत ज़्यादे दुखी हो करके वो अपने घर वापस लौट आती है और दोस्तों उसको कुछ दुनों के बाद हम देखते हैं कि लेम्रान स्वामी की नाम पर एक लेटर आया है और लेम्रान स्वामी उस लेटर को ओपेन करता है